Madhya pradesh के युवाओं के लिए अच्छी खबर निकलकर सामने आई है। खासतौर पे वो युवा जो ओबीसी समुदाय से आते हैं और बैकलॉग भर्तियों के रास्ते के साफ होने का इंतजार कर रहे थे। जनसंपर्क मध्य प्रदेश ने जानकारी दी है कि ओबीसी आरक्षण के मामले पर हाईकोर्ट की तरफ से अब एक्शन लिया गया है, जिसके बाद बैकलॉग की भर्तियों का रास्ता खुल गया है। पूरा मामला क्या है आपको विस्तार से हम इस रिपोर्ट में बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। देखिए, मध्य प्रदेश में सरकार किसी की भी रहे, लेकिन युवाओं की समस्याओं का समाधान होते हुए नहीं दिखता है। मध्य प्रदेश के युवा लगातार नौकरी के लिए सड़कों पर उतरते हुए दिखाई देते हैं, चाहे वो कोई सा भी क्षेत्र हो, चाहे शिक्षक हो, नर्सिंग के हो या किसी और क्षेत्र से हो। तमाम युवा बैकलॉग भर्तियां पूर्ण करने की मांग लगातार उठाते रहे हैं। कई बार युवाओं को सड़क पर प्रदर्शन भी करना पड़ा है। वहीं आपको बता दें कि पिछले कई सालों से बैकलॉग भर्तियां जो है वो अटकी पड़ी थी। वजह थी ओबीसी आरक्षण का मुद्दा जो लगातार हाईकोर्ट में लंबित था। अब हाईकोर्ट ने इस पूरे मामले पर एक्शन ले लिया है। हाईकोर्ट की तरफ से याचिका डिसमिस की गई है 27% ओबीसी आरक्षण की, यानी कि अब प्रदेश सरकार बैकलॉग की अटकी हुई भर्तियां 13% ओबीसी आरक्षण के हिसाब से निकालेगी और इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। आपको बता दें कि जनसंपर्क मध्य प्रदेश की तरफ से सोशल मीडिया साइट एक्स पर जानकारी साझा की गई है, जिसमें लिखा गया है कि अन्य पिछड़ा वर्ग के शेष 13% अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता साफ हुआ। कर्मचारी चयन मंडल आयोग द्वारा 2022 में आयोजित संयुक्त परीक्षा का ये मामला है। उच्च न्यायालय ने 27% आरक्षण को लेकर दायर याचिका को डिसमिस कर दिया है। कर्मचारी चयन मंडल के द्वारा समूह 3 उपयंत्री, मानचित्रकार, समयपाल एवं समकक्ष पदों के सीधी और बैकलॉग भर्ती के लिए संयुक्त परीक्षा 2022 आयोजित की गई थी। इसके साथ ही आपको बता दें कि जनसंपर्क मध्य प्रदेश ने ये कहा है कि चयन परीक्षा की परीक्षा परिणाम कर्मचारी चयन मंडल द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को 27% आरक्षण का लाभ देते हुए घोषित किया गया था। घोषित परीक्षा परिणाम में 27% ओबीसी आरक्षण को लेकर उच्च न्यायालय में रिट याचिका दायर की गई थी। न्यायालयीन प्रकरण को ध्यान में रखते हुए कर्मचारी चयन मंडल आयोग द्वारा 87% रिक्त पदों के लिए नियुक्ति आदेश जारी कर दिए गए थे। अन्य पिछड़ा वर्ग के 14% आरक्षण के आधार पर अभ्यर्थियों के नियुक्ति आदेश जारी किए गए थे। वहीं इस याचिका पर सुनवाई करते हुए उच्च न्यायालय जबलपुर द्वारा इस याचिका को डिसमिस कर दिया गया है, जिसके बाद अब अंतिम निर्णय के बाद अन्य पिछड़ा वर्ग के शेष 13% अभ्यर्थियों की नियुक्ति का भी मार्ग खुल गया है। जनसंपर्क मध्य प्रदेश ने जो जानकारी साझा की है उसके मुताबिक 27% ओबीसी आरक्षण का मुद्दा लगातार जबलपुर हाईकोर्ट में लंबित था।
अब इसको डिसमिस हाईकोर्ट ने कर दिया है, जिसके बाद बचे हुए 13% के हिसाब से पदों की नियुक्ति की जाएगी, पदों पर नियुक्ति की जाएगी, ऐसा जनसंपर्क का विभाग का कहना है। तो फिलहाल वो तमाम अभ्यर्थी जो काफी समय से इन तमाम वैकेंसीज के फिल होने का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही। रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Madhya pradesh जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।